नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news पर। मैं हूं आपके साथ राजमोहन तिवारी। कोरोना काल में चुनाव कराने को लेकर विपक्षी पार्टियों के लगातार विरोध के बावजूद चुनाव आयोग ने चुनाव कराने के संबंध में गाइडलाइंस जारी कर बिहार विधानसभा चुनाव कराने का रास्ता साफ कर दिया है। चुनाव आयोग द्वारा गाइडलाइंस जारी करने के बाद बिहार विधानसभा चुनाव की तैयारियों में सभी राजनीतिक पार्टियों ने अपना दमखम झोंक दिया है। सीट बंटवारे को लेकर सभी राजनीतिक दलों और गठबंधनों में हो हल्ला जो अभी अंदर खाने मचा हुआ है वो कुछ दिनों में आपको बिहार की सड़कों पर भी नजर आने लगेगा। साथ ही राजनीतिक दलों के नेताओं ने भी अपने राजनीतिक भविष्य को देखते हुए दल बदल का कार्यक्रम शुरू कर दिया है। चुनाव और सत्ता की लड़ाई के मद्देनजर सभी प्रमुख पार्टियां अपने अपने कोर वोट बैंक को बचाने तथा अन्य समुदायों को अपने तरफ करने के लिए प्रचार प्रसार में जुट गई हैं। लेकिन चुनाव के इस हो हल्ला के बीच एक ऐसी पार्टी है जो अभी भी शांत ही नजर आ रही है, लेकिन उम्मीद है कि जैसे ही चुनाव का बिगुल बजेगा इस पार्टी का स्वर सभी पार्टियों में सबसे ज्यादा ऊंचा नजर आएगा। हम बात कर रहे हैं असदुद्दीन Owaisi की पार्टी Aimim की। पिछले दो चुनावों से बिहार की राजनीतिक में प्रवेश करने की कोशिश कर रही Aimim को पिछले साल अक्टूबर में हुए बिहार विधानसभा के पांच सीटों के उपचुनाव में किशनगंज सीट पर जीत के साथ बिहार की राजनीति में एंट्री मिली है। किसी ने यह उम्मीद नहीं लगाई थी कि राजद और कांग्रेस के साथ मिलकर चुनाव लड़ने के बावजूद Aimim अकेले दम पर चुनाव जीत पाएगी। पिछले दो बार से किशनगंज की विधानसभा सीट जीतते आ रही कांग्रेस के लिए यह किसी झटके से कम नहीं था, क्योंकि कांग्रेस को हार तो मिली ही, साथ ही वह मुस्लिम बहुल इस सीट पर बीजेपी से भी पिछड़ते हुए तीसरे नंबर पर चली गई। हालांकि कांग्रेस के इस हार का सबसे बड़ा कारण परिवारवाद की राजनीति माना गया। कांग्रेस ने इस सीट पर विधायक से सांसद बने मोहम्मद जावेद की मां सईदा बानू को टिकट दिया था, जो कि काफी उम्रदराज हैं। किशनगंज की ज्यादातर जनता का यह मानना था कि सांसद साहब सब राजनीतिक पद अपने घर में रखना चाहते हैं, खुद तो सांसद हैं ही, साथ ही विधायकी का पद भी उन्हीं के पास रहे, इसलिए बुढ़ापे में मां को चुनावी मैदान में उतार दिया। इसी वजह से किशनगंज की जनता ने कांग्रेस को नकारते हुए Aimim के कमरुल हुदा को जिताना बेहतर समझा। उपचुनाव में Aimim को कुल पड़े वोटों का लगभग बयालीस प्रतिशत वोट मिला था। वहीं दूसरे नंबर पर रही भाजपा के sweeti singh को लगभग छत्तीस प्रतिशत वोट मिला, जबकि गढ़ कहे जाने वाले कांग्रेस की सईदा बानू को मात्र पंद्रह प्रतिशत वोट मिले थे। ये आंकड़े इस ओर इशारा करते हैं कि Aimim का रुतबा बिहार में काफी ज्यादा बढ़ चुका है और Aimim को आप केवल किशनगंज नहीं बल्कि सीमांचल के किसी भी सीट पर हल्के में नहीं ले सकते।
अगर कांग्रेस को किशनगंज की सीट दोबारा अपने कब्जे में करनी है तो उसे कुछ नई सोच और रणनीति के साथ मैदान में उतरना होगा। साथ ही एक वैसा उम्मीदवार भी उतारना होगा जो कमरुल हुदा के कद का हो और उन्हें टक्कर दे सके। लेकिन अगर कांग्रेस परिवारवाद के मुंह से नहीं निकली तो पिछली बार तीसरे नंबर पर आई कांग्रेस इस बार किस नंबर पर जाएगी, ये परिणाम का लिस्ट देखकर ही पता चल पाएगा। अगर बात बीजेपी की करें तो वो इस सीट पर जीतने का सपना पिछले 10 सालों से संजोए हुए है। इस बार उपचुनाव में लगा कि महागठबंधन और Aimim दोनों के चुनावी मैदान में आने से शायद बीजेपी चुनाव जीत जाए, लेकिन किशनगंज की जनता ने Aimim के पक्ष में लगभग एक तरफा वोट कर बीजेपी के इस उम्मीद को भी खत्म कर दिया। हालांकि यह भी ध्यान रखने वाली बात है कि आम चुनाव और उपचुनाव में फर्क होता है। उपचुनाव में जनता जहां वोटिंग प्रत्याशी को ध्यान में रखकर करती है, वहीं आम चुनाव में जनता का मतदान व्यवहार थोड़ा बदल जाता है, क्योंकि इस बार उसके वोट से सरकार के बनने और गिरने पर फर्क पड़ता है। इसलिए जब इस बार किशनगंज की जनता वोट देने जाएगी तो उसके दिमाग में बिहार के सत्ता की कुर्सी भी ध्यान में रहेगी कि वो उस कुर्सी पर किसे बैठाना चाहती है। Aimim निश्चित तौर पर पूरे देश में मुस्लिम युवा वर्ग में खासा लोकप्रिय हो चुकी है। बिहार के मुस्लिम युवा भी इससे अछूते नहीं हैं। वे भी social media पर Owaisi की पार्टी Aimim की खुलकर समर्थन करते नजर आ रहे हैं और जब Owaisi चुनावी प्रचार के लिए बिहार के मैदान में उतरेंगे तो समर्थन का यह दायरा निश्चित तौर पर और ज्यादा बढ़ जाएगा। लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि किशनगंज की सीट पर जीत Aimim को बहुत आसानी से मिल जाएगी, क्योंकि कई फैक्टर हैं जो इस बार चुनाव को प्रभावित कर सकते हैं। पहला फैक्टर तो कोरोना ही है। माना जा रहा है कि कोरोना की वजह से इस बार वोटिंग प्रतिशत में गिरावट दर्ज की जा सकती है। अब देखना होगा कि किसके वोटर घर में रहते हैं और किसके समर्थक अपने प्रत्याशी को जिताने के लिए पोलिंग बूथ तक पहुंचते हैं। दूसरा फैक्टर खुद कमरुल होदा है। कमरुल होदा चुनाव जीतने के बाद अपने क्षेत्रों में कितना गए, कोरोना लॉकडाउन के समय अपने विधानसभा क्षेत्र में जनता की कितनी सहायता कर पाए और अपनी जनता के प्रति विधायक बनने के बाद उनका व्यवहार कैसा रहा, इन सभी सवालों का जवाब उनको वोट मांगते समय देना होगा। किशनगंज की सीट पर उपचुनाव में जिस तरह से वहां मुस्लिम समुदाय ने Aimim के पक्ष में एक तरफा वोटिंग की, उसे देखकर तो यह साफ है कि किशनगंज की जनता अपने वोटों को कांग्रेस और Aimim में नहीं बांटने वाली। वो जिसके पक्ष में भी वोट करेगी एक तरफा करेगी। लेकिन यह भी सत्य है कि Aimim हो या फिर कांग्रेस, लड़ाई उनकी बीजेपी से ही होगी। अब मुस्लिम बहुल सीट होने के कारण सवाल Aimim और कांग्रेस के लिए है कि उनमें से कौन पहले नंबर पर आता है और कौन तीसरे नंबर पर। अभी के रिपोर्ट के अनुसार Aimim का पलड़ा भारी नजर आ रहा है।